असलाव अलेकूम कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं सब खैरिया से होंगे और अलहम्दोईल्ला अलहम्दोईल्ला आप सब की दूआ से हम भी अच्छे हैं तो चलिए आज का ब्लॉग इस्टार्ट करते सबसे पहले तो मैं आप सब का जो मेरे नियू सस्क्राइबर हैं जुन बहुत अच्छा व्यूज गिया और लोगों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया इसलिए मैं तहे दिल से आप सब का सुक्रिया अदा करना चाहती हूं कि मैं सोची नहीं थी कभी मतलब आप सब मुझे इतना प्यार दें मुझे बहुत अच्छा लगा आप सब कैसी तरह प्या अलापको इत्म नापसंदीदा वर्ड लगता है यह अलापको हलाल है यह लेकिन नापसंद है तो इससे कोसिस करना चाहिए इनसान को बचने की लेकिन आज के टायम में आज का जो दौड चल रहा इसमें बहुत मुझकिल है बचना और बहुत अल्ला सब की हिफायत बट यह बहुत तेजी से फैल रहा है अतलाक के बाद लाइब नब बहुत अलग हो जाती है आप डिप्रेशन में चल जाते हैं मेरा हाल जो था ना मैं बता नहीं सकती कि यह सब कुछ कैसे फेस करी हूँ मैं कैसे जेली हूँ इतना कुछ अकेले वहो भी बहुत मुश्किल दोड से गुजरी हूँ मैं उसके बास से मुझे समालने में बहुत time लग गया और अभी तक लेने में से बहुत की एक सवालpex एक सवाल के बाद ही क्यों दो साल में होता है। क्या अगीन होती है तलाग के बहुत ज्यादा मैं क्या करूंगी कैसे करूंगी पूरी लाइफ और बचो को देख करके बच्चों को सोच करके बहुत ही, यह मतलब बताने सकती है अपनी एकक्त के से सार्य जाता है इनसान को सबर आई जाता है कि लेकिन वक्स होता CPA आजाता है यूए कभी बस अर ह sì तो कभी भी उसकी एक जो रहती IS कहीं कुने में दबाकर रखता है अपने दर्द को कभी ना कभी बाहर आई जाता है तो बहुत मुस्किल से यहां तक लाई हूँ, सम्हाली हूँ मैं अपने आपको और आगे आप सब का सपोर्ट चाहिए, मुझे प्यार चाहिए इसी तरह जिंदगी में मैं अब ऐसा लगता है न मेरे तो बस मैं अपना एक मुकाम चाहती हूँ, अपना पहचान चाहती हूँ, कि अपने लिए कुछ करूँ, अब मुझे जो किसी भी रिस्ते पर भरोसा नहीं है, बस अपनी जिंदगी न, अकेले ही अपने बच्चों के साथ, अल्ला का सुकर अदा करके जीना चाहती हूँ, बहुत कुछ कोशिस भी करती हूं, पर नहीं हो रहा है, और मतलब, नहीं हो पा Rहा चुछ भी न, तो फिर भी मुझे एक जिरिक यकीन है, कि तक इनसान को उमीद रखनी चाहिए अच्छा अल्ला से अच्छा गुमान रखना चाहिए और ऐसा होता ना कि कई सारी लड़कियां जो होती हैं तो जिसकी तलाक हो जाती है वह असा सुझती तलाक के बाद जिंदगी खतम हो गए हमारी जिंदगी अब कुछ भी नहीं है तो बहुत कमजोर होता है औरत तो और भी जादा कमजोर होती है और दोस्ते में भी आ जादा है तो कमजोर ही है वो तो औरतों के लिए और भी मुस्किल होता है आदमियों के लिए कोई मुस्किल नहीं है उसके लिए तो अल्ला ने इजाज़ दे दी है तीन-चार सारी तो वह तो बहुत बिंदास रहते, खुछ रहते हैं, लेकिन हम और दो को ना, बहुत अपने बच्चों को सोचना पड़ता है, अपनी लाइफ के बारे में सोचना पड़ता है, हैं जो मैं करूंगी आप सबसे तो बस बस हो गया अब जो होना था वो गया उससे कोई रोकनी सकता है जितना रोकने की कोसिस करी मैं करते करते 18 साल निकाल दी अगर बचे ना रहता रिष्टा तो बच जाता इतने साल के बाद बचा मतलब नहीं था मुकदर में कभी कभी चीज ना कोई चीजे ना आपकी इक्तियार में होती नहीं है और साथ जो होता ना वो अल्ला का साथ ही होता है हमेशा मतलब मरने के बाद भी हमेशा का साथ जो होता ना वो सिर्फ अल्ला का होता इंसान का साथ नहीं होता इंसान सहर हो अलाद हो एक वक्त तक ही आपका साथ देगा बहुत बेरहम दुनिया है यहां कोई नहीं होता है तो इसलिए जादा उमीद किसी से करनी नहीं चाहिए हम तकलीफ हमें तब जब असलियत सामने आजाती है तो बहुत मुस्किल हो जाता है बरदास करना और फिर बहुत ही मुस्किल हो जाता है इस दोर से झ कीऐसे हो अधो स्क या मेरे शॉक्त में आया जिनना यक्स जीए लोग जिए तरॉक of Zahlen के वेगर भी लोग जीते हैं तरॉक भी से सांट में मैं होते हिसे कर रहे कर कैसे अलग हो जाते इतना अच्छा रिस्ता बोशताी मज़ीं चाहिए लग पाक ने जो भी किया से होasता मैं टलाक का लेकिन ये डिस्टा ऐसा होता ना जैसा घूप नाण करो घूसित उतल ज्यास walks पस्याता हुए लिखिन लेकिन बहुत मुंस्किल है आज के टाइम में संभार ने मेरे पास कि दीदी मेरा भी यही हाल मेरे साथ भी ऐसा है तो मुझे बहुत दिल से दूख होता है बहुत तकलीफ होती है कि मैं एहसास कर थी चुन्य पस यही बोलूगि कि चिन्दगी कहत्म नहीं जिना चाहिए इंसान को अपने बच्छों के लिए जो इनसान हमारे सोचा ही नहीं हमाई इस मौर पे लाकर छोड़ दिया तो हम उसके बारे में क्यों सोचे हम क्यों आपनी लाइक को फिर से स्टार्ट करें एक सोहर के बेगर भी जिया जा सकता है ऐसा नहीं है सोहर अगर नेक है अच्छा है समझदार है कदर कर रहा है आपकी तो दिल से उनकी इज़त करो कदर करो और उसे मानो लेकिन अगर जब नहीं जो इनसान आपको इस हाल में छोड़ दिया है ऐसे मौर पे तो उसके लिए बेवकुफी है अपने उसके बारे में सोचना या आपको अजियत देना तो बस अपने लिए सोचे ये दुनिया बहुत मतलब ही है मैं बतानी सकती बहुत अच्छा लगता मुझे आप सब से बात आहीं अपने दर्द आपने फीलिंग से बता के बहुत अच्छा लगता है तो बस जल्दी से अगर मेरे चैन्थ है तो सब्सक्राइब भी कर दे मीरे वीडियो अच्छी लग के तो सेर भी आगी कर सकते मुझे बहुत अच्छा लगा मुझे इस तरह से बहुत आप सबका सपोर्ट मिलेगा तो इंशालला जिन्दगी में आगे आप सबका दूआ और प्यार रहेगा तो बहुत कुछ कहरना है तोटी हूँ हारी नहीं हूँ अभी तो चलिए अपना और अपनी फैमिली का बहुत ज